हेलो फ्रेंट्स आप लोग का बहुत बहुत स्वाकत है स्टडी पॉइंट यूटूब चैनल पर और इस पच्छिकुलर वीडियो शेशन में हम लोग डिसकस करने वाले हैं मैस के कुछ बहुत ही इंपोर्टन कोशन जो कि आपकी आने वाली एक्जाम के लिए बहुत ही जाद जरूर करिएगा वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा चार कोशन में इसमें डिसकस करूंगी बहुत इंपोर्टन है तो चलिए हम लोग अपने डिसकसन स्टार्ट करते हैं पहला कोशन जैसा कि आप देख रहे हैं और इस तरह के कोशन हमेशा ही एक्जाम में पू कि सॉल्व किया जा सकता है बट मैं आप इसको दूसरे अम्हात्रट से समझाने वाली हूं तो सबसे पहले हम देख लेते हैं किया किया कोशन में दिया है से सबसे पहले लिए ऑप कोशन को फिर से द्यान से देखिए को पहले बात तो आपको 55 और 30 को एड़ कर देना है यानि कि कॉफी और चाय पीने वाले स्ट्रेंट को आपको एड़ कर देना है तो यह हो जाएगा आपका 55 प्लस 30 इस उकल टू आपका आजाएगा यहां पर 85 ठीक है और 20 विद्यार्थी चाय और कॉफी दोनों ही पीते हैं तो 85 में से आपको 20 माइनस कर देना है 20 माइनस कर देंगे आप लोग तो इसमें आजाएगा आपका 65 ठीक है सबसे पहले टी और कॉफी दोनों ही पी रहें 85 स्टुडेंट जिसमें से 20 स्टुडेंट ऐसे हैं जो कि टी और कॉफी दोनों ही पीते हैं ठीक है तो फिर आपको पता है कि कोशन में दिया गया है टोट कि हमारा आंसर हो जाएगा 35 विद्यारती ऐसे हैं जो चाय या कॉफी दोनों ही नहीं पीते हैं तो आपको किस ऑप्शन में 35 जिकरा है तो ऑप्शन भी हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर ठीक है एक मैथड तो यह हो गया क्या किया मैंने ध्यान से देखेगा चाय और कॉफी जो अलग-अलग पी रहे हैं उनको प्लस करके दोनों ही जो पी रहे हैं उसमें से माइनस करके टोटल स्टूट में से माइनस कर देना एक इसका मैथड और है जैसे कि इसमें दिया हुआ है कि 30 विद्यारती चाय पीते हैं यानि कि 100 है टोटल तो इसको हम लोग नहीं मान ले है ठीक है तो 20 प्लस कर देंगे ठीक है इसमें से 70 इसमें से 45 और 20 और जो सारा प्लस आएगा उसमें से हम लोग 100 को माइनस कर देंगे तो आप इसको प्लस करेंगे तो आपका ही आजाएगा 135 और इसमें फिर आप 100 माइनस कर देंगे तो आपका आजाएगा 35 दो मैथड से मै आपको इसको सॉल्फ करा दिया जो की जो भी आपको मैथर्ट कीजी लगे उसको आप सॉल्फ कर सकते हैं और हमारा आंसर जाएगो ऑप्शन भी थर्टी फाइफ स्टुडेंट ऐसे हैं जो कि चाय या कॉफी दोनों ही नहीं पीते हैं ठीक है अब हम लोग अपने नेक्स कोशन पर आते हैं नेक्स कोशन है जैसा कि आप देख रहे हैं कोशन है एवरिस से रिलेटेट कोशन है एवरिस से भी कोशन पूछा जाता है छे संख्याओं का आउसत आठ है यानि कि संख्याओं का आउसत आठ है यानि कि संख्याओं का आउसत आ यहांनि कि संthis झॉडि जूड़ि जाए कि इस उसत्र एका आध कर देंगे कर देंगे तो जो भी आपका आंसर आइगा वही यांनिकी स्पर zach घ्म लुड़े दो है describe Dash कोugen दो चाएगा ना किरेंगे वो संख्या टोटल आपको पता कर लेनी है फिर according to question जो आपसे पूछा है उससे भी average का पूरा निकाल देना है फिर दोनों को हमें क्या कर देना है minus कर देना है तो 70 में से 48 minus कर देंगे तो आपका आजाएगा answer 22 और option A हो जाएगा हमारा correct answer ध्यान से पड़ेगा question क्यूंकि इस तरह के question हमेशा से ही exam में पूछे जाते हैं और ये question आपको अच्छे से याद होना चाहिए सबसे पहले जो संख्या दी है उसका आउसत आपको दिया रहेगा तो आप संख्या निकाल लेंगे टोटल और क्यूंकि याँ average दिया हुआ है और उसके बाद भी टोटल निकाल करके आपको माइनस कर देना है तो option A हो जाएगा हमारा correct answer इस question पर आदें देखिए वीडियो का अपनो लाइक जरूर कीजेगा और उसको अपने friend circle में जादा से जादा शेयर कीजेगा इसका part one channel पर uploaded है जिसका link मैं आपको description box में provide करा दूँगी आप वहाँ से उसको click करके देख सकते हैं उसमें भी important question को discuss किया गया है ठीक है like जरूर कीजेगा और share भी आप लोग जरूर कीजेगा देखे third question है ये question मैं आपको allegation rule से समझाओंगी तो ध्यान से सुनिएगा question क्या कह रहा है सबसे पहले question को ध्यान से पढ़िए 60 विद्यारतियों है यानि कि 60 विद्यारतियों की एक कक्षा में औसत अंक कितना 82 यानि कि total student कितने है 60 है ठीक है और औसत अंक क्या है उनका 82 है और उस विशा में लड़कों और लड़कियों के औसत कितने है 80 और 85 यानि कि boys का औसत क्या है 80 और girls का औसत क्या है 85 तो कक्षा में लड़कों की संख्या आपको बतानी है ठीक है ये 60 दे रखा total student इटमें girls भी है और boys भी है उनका average mark कितना है 82 यानि कि girls boys दोनों मिला करका average उनका 82 है बट अलग-अलग बात की जाए तो boys का average 80 है girls का average 85 है तो आपको लड़कों की संख्या बतानी है लड़कों की संख्या बताने के साथ साथ मैं आपको लड़कियों की संख्या कैसे बतानी होगी यह भी आपको बता दोगी इसको हम लोग सॉल्फ करने वाले allegation rules है allegation method से इसमें क्या होता है कि आपको देखना है कि और सत क्या है कि और सत है 82 ठीक है और गर्स का क्या है 85 बॉइस का क्या है average 80 तो आप 82 को यहां पर लिख लेंगे ठीक है एक सेकंड में आपको एक इस पेश में बताती हूं इसमें क्या करना है 82 को आप बीच में लिख लीजें जो कि आपका यहां पर टोटल एबरेज है यहां पर boys यहां पर girls का आप लिख लीजे boys का average क्या है 80 ठीक है 80 है girls का क्या है 85 है ठीक है अब allegation में हम लोग ऐसे आप solve करते आपको पता होगा तो 82 से 80 minus करेंगे आप 82 से 80 minus करेंगे तो यहां प्या आ जाएगा 2 और 85 से 82 को minus करेंगे हां प्या जाएगा 3 तो आपको ratio क्या मिला ratio आपको मिला है ratio आपको क्या मिला 3 is to 2 ठीक है 3 सही 2 आपको ratio मिला है क्योंकि आप से इस question में boys का average पूछ रहा है तो boys के देख लिजे यहाँ पर 3 आया है तो सबसे पहले 3 लिख लेंगे upon total 3 plus 2 5 और मैंने जैसा की question में कहा था कि total student कितने है 60 यहाँ पर 60 इसको जब आप लोग solve कर देंगे तो जब आप इसको cancel out करेंगे तो यहाँ पर आपको पूरी तरह cancel करने के बाद यहाँ पर आपको क्या मिल जाएगा answer 36 तो boys की संग्या क्या है 36 इसी तरह अगर आपको girls की पता करने है तो normally आप minus कर सकते हैं आपके total तो 60 थे 60 में से आप इसमें से boys का minus कर देंगे तो girls की आपका student अपने आप ही निकल जाएगा इन केस अगर आपको girls का निकालना होता तो आप क्या से करतें जो ratio आपका आया है ठीक है ratio आपका क्या आया था 3 इस्टू 2 यहाँ पर boys का था यहाँ पर girls का था टोटल इस्टूडेंट आपके से 60 तो girls के निकालने गल्स आप लिखते गल्स का नंबर 2 अपन 5 इन्टू 60 ठीक है तो यह आपका solve जाता यहाँ पर जाता 24 माइनस करके भी निकाल सकते हैं तो यह मैंने method आपको बताया है इस तरह के method आप लोग क्या बोलते हो allegation rule ठीक है तो question number 3 आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा अगर आप कोई भी डाउट होता है तो आप comment section में पूछ सकते हैं ठीक है तीन question हमने discuss किया अब हम लोग आगी question को discuss करते हैं इस question का answer जाएगा 36 एक question आपके सामने mixture से है इस तरह के question भी exam में हमेशा पूछ जाते हैं तो चले हम लोग देख लेते हैं इसको solve कैसे करना है सबसे पहले question को आराम से पढ़ते है बीस लीटर मिश्टर में total कितना लीटर लीटर दे रखा है total आपको पता है question में दिया है 20 लीटर उसमें से 20% क्या है alcohol परसंट की बात की है आपको exact value कितना लीटर है अलकोहल का वो नहीं पता है आप से यहां पर खाये 20% है और 6 क्या है पानी है यह उसमें 4 लीटर पानी और मिला दिया जाए तो नए मिश्रम में अलकोहल का प्रतिशत कितना होगा question फिर से पढ़ एल्कोहल और 6 पानी है यदे उसमें 4 लिटर पानी और मिला दिया जाए तो नए मिश्रण में एल्कोहल का प्रतिशत क्या होगा ठीक है इस कोशन को हम लोग सॉल्फ करते हैं सबसे पहले हमें क्या करना है क्योंकि आपको दिया हुआ है कि कि 3 लिटर है 20 लिटर है इसमें 20 पर पानी है और आपसे पोशन कहा है कि उसमें 4 लिटर पानी और मिला दिया जाए थीक्टेब तो 4 लिटर यनि की 20 लिटर में 4 लिटर और मिख्ष्टवट रोजाएगा ठीक है और आपको वैल्helmumopy नितना आपको संभाया ठीक है 20 लिटर का 20% क्योंकि 20% आपका alcohol है तो alcohol की value मिल गई 4 лीटर आप से话 में कहा है कि 4 लीटर और मिला दिया, तो total 20 था ठीक है, total 20 था, 4 लिटर इसमें, क्या mix किया गया है, 4 लिटर इसमें पानी और मिला दिया जाता है, तुमारा जो total, वो 20 से कितना हो गया, 20 से हो गया, 24, ठीक है, अब alcohol कितना था, 4 लिटर, तो आप से पुछा है, कितना उसमें, question क्या पुछा है, तो नए मिश्ण में alcohol का प्र 24, ठीक है, mixture total 24 था, और मैंने आप से निकाला, तो ये 4 लिटर आपका alcohol आया, percentage पूछा है, तो 100 से multiply हो जाएगा, तो आपको alcohol का प्रतिशत यहां पे निकल जाएगा, तो 4 upon 24 है, तो यहां पे 6 हो जाएगा, यानि कि 100 upon 6, अब आप लोग 100 upon 6 को solve करेंगे, तो आपका ही आजा होगा, कैसे सुसार करते है, 50, यहां पे 3 से divide कर देंगे, तो आपका mixed form में answer आजाएगा, यह क्या हो जाएगा, आपका 16 is to 2 by 3, कैसे आए बता देती हूँ, जैसे कि यहां पे लिखा है, 50 upon 3, आप लोग में इससे बहुत को आता होगा, बढ फिर भी मैं एक बार रिवाइस क फिर 18 और यहां पे 2, ठीक है, जो कोशन्ट होता है, इसको हम लोग कोशन्ट कहते हैं, यहां पे 16 ला जाएगा, remainder आपका कितना है, यहां पे 2 हो जाएगा, upon जिससे आप डिवाइट कर रहे हैं, तो 16 is to 2 by 3, यह आपका answer है, ठीक है, 16 is to 2 by 3, option B हो जाएगा, अमारा correct answer, पूछे जाते हैं, और पहले पूछे गया हैं, आगे पूछे जाएंगे, इसका part 1 चैनल पर already uploaded है, उसको भी आप देख लीजेगा, इसका link में आपको description box में provide करा दोंगी, और comment section में पिन कर दोंगी, ठीक है, और वीडियो का अप लोग like and share जरू करिएगा, अगर आपको को कोई भी doubt हो, तो आप comment section में पूछ सकते हैं, thank you so much for watching, thank you